डेट है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी और आज हम बात करने जा रहे हैं BABA ARTS and BABA ARTS limited के दिसंबर के क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में। जी हाँ, दिसंबर का क्वार्टरली रिजल्ट रिसेंटली कंपनी ने अनाउंस किया है और इस वीडियो में हम जानेंगे कि कंपनी ने अपने दिसंबर के क्वार्टरली रिजल्ट में कैसा परफॉर्म किया है। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या फिर पहली बार अगर चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इस तरीके की रेगुलर वीडियोस मैं अपलोड करता रहता हूं, तो रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। BABA ARTS limited 24.10 रुपीज़ पर ये कंपनी अभी ट्रेड कर रही है और 19% का पॉजिटिव रिटर्न आज की डेट में कंपनी ने दिखाया है। एक हफ्ते का अगर हम चार्ट पैटर्न देखें तो देख सकते हैं 18% का पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं अगर एक महीने का ग्राफ देखेंगे आप तो देख सकते हैं 26% का पॉजिटिव रिटर्न है। एक साल की अगर हम बात करें तो 96% का पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं अगर हम पाँच साल का ग्राफ देखें तो 559% का पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं मैक्सिमम में अगर हम जाएं तो मैक्सिमम में देख सकते हैं 58% का निगेटिव ग्रोथ है। काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल है ये स्टॉक, देख सकते हैं आप। किस इंडस्ट्री को बिलोंग करती है कंपनी? कम्युनिकेशन सर्विसेज से रिलेटेड इंडस्ट्री को बिलोंग करती है। इंटर, इंटरटेनमेंट कंपनी है। स्मॉल कैप कंपनी है। 105 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। स्टॉक अभी 2101 पर रैंक कर रहा है ओवरऑल। वहीं अगर हम बात करें कंपनी प्रोफाइल की तो देख सकते हैं BABA ARTS is engaged in providing post production services to entertainment industry in its post production studios. यानी ये पोस्ट प्रोडक्शन सर्विसेज प्रोवाइड करती है ये कंपनी। और कुछ इस तरीके से वेबसाइट है, देख सकते हैं BABA ARTS limited. तो देखिए पोस्ट जो पोस्ट प्रोडक्शन का जो काम होता है वो इस कंपनी का काम है। तो देख सकते हैं ये सारी जो है कुछ फिल्म्स हैं, तो इसी कंपनी के अंडर में थी वो फिल्म्स। तो ओवरऑल ये वेबसाइट है कंपनी की और कुछ इस तरीके से बिजनेस है। तो ये तो बात हो गई इस कंपनी के बारे में। अब बात कर लेते हैं वैल्यूएशन की। इस कंपनी का वैल्यूएशन क्या है? तो सेक्टर का प्राइस टू अर्निंग रेशियो अभी ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी वन है। वहीं इस कंपनी का price to earning ratio thirty seven point eight two है। वहीं सेक्टर का price to book value ten point thirty है। वहीं इस कंपनी का price to book ratio five point forty five है। बात करें अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो देख सकते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर के पास 74% की होल्डिंग है अच्छी खासी, वहीं रिटेल के पास 25% की होल्डिंग है। तो कुछ इस तरीके से देख सकते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न आप।
देखिए, प्रमोटर के पास जो है वो 74 परसेंट की होल्डिंग है, वही जो नॉन इंस्टीट्यूशन है यानी कि जो रिटेल है और अदर है उनके पास 25.32 परसेंट की होल्डिंग है। एफआईएस के पास सितंबर के क्वार्टर में 0.02 परसेंट की होल्डिंग होती थी, लेकिन दिसंबर में उन्होंने उसे भी बेच दिया है, अब कुछ नहीं बचा है। तो सिर्फ ये दोनों के पास बचा है अभी, प्रमोटर और नॉन इंस्टीट्यूशन के पास। बात करें अगर इनके रिजल्ट की तो according to screener dot in Baba Arts limited का हम दिसंबर का क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे, देन हम पॉजिटिव पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट देखेंगे, देन लास्ट में देखेंगे इंट्रिंसिक वैल्यू। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिए, कंप्लीट वीडियो देखिए ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो देखिए, हम पहले सेल्स देखेंगे कंपनी का, फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे, देन हम नेट प्रॉफिट देखेंगे। ओके, तो नेट प्रॉफिट यहाँ पर है। ओके, तो ठीक है, देखते हैं हम सितंबर का जो इनका रेवेन्यू था वो 1.19 करोड़ से बढ़कर हो गया 8.91 करोड़ दिसंबर के क्वार्टर में। इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट 9 लाख का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ था सितंबर के क्वार्टर में, वो दिसंबर क्वार्टर में बढ़कर हो गया है 1.10 करोड़। वहीं अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो 17 लाख का नेट प्रॉफिट इनका बढ़कर हो गया है 80 लाख, 80 लाख का नेट प्रॉफिट। तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट कंपनी ने इस क्वार्टर में बनाया है। वहीं अगर हम बात करें मार्केट कॉम्पिटिटर की, तो मार्केट कॉम्पिटिटर कौन है इनके? मार्केट कॉम्पिटिटर है Zee entertainment, Sun TV network, Saregama India, PVR, TV eighteen broadcast, Inox leisure, Hathway cable. ये इनके मार्केट कॉम्पिटिटर है अभी मार्केट में। पॉजिटिव पॉइंट और निगेटिव पॉइंट की अगर हम बात करें तो पॉजिटिव पॉइंट क्या क्या है? पॉजिटिव पॉइंट ये है कि कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है और साथ ही साथ क्वार्टरली रिजल्ट कंपनी ने अच्छा एक्सपेक्ट किया था। वहीं निगेटिव पॉइंट की बात करें तो कंपनी अभी छः गुना महंगी है और साथ ही साथ कंपनी ने कंपनी डिविडेंड अच्छा पे आउट नहीं करती है, कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी भी काफ़ी लो है और अदर इनकम कंपनी की बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो ये सारे निगेटिव पॉइंट्स हैं। अब बात कर लेते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू की, तो according to ticker tape dot in Baba Arts limited का जो इंट्रिंसिक वैल्यू है उसका कोई सफिशिएंट डेटा अवेलेबल नहीं है। रिटर्न वर्सेज एफडी की बात करें तो एफडी से अच्छा रिटर्न नहीं दिया, डिविडेंड अच्छा पे आउट नहीं कर दी कंपनी। एंट्री पॉइंट के लिहाज से स्टॉक अभी ओवरबॉट जोन में है और रीज़न ये है कि इस स्टॉक को जो है बहुत ज़्यादा ख़रीदारी की गई है, लेकिन कोई भी रेड फ्लैग इस कंपनी पर अभी तक अवेलेबल नहीं है। तो जैसा कि देख सकते हैं कोई भी रेड फ्लैग अवेलेबल नहीं है। तो ये थी मेरी वीडियो BABA ARTS limited के दिसंबर के क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर। वीडियो में मैंने पॉजिटिव पॉइंट भी बता दिया है और निगेटिव पॉइंट भी बता दिया है। अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। थोड़ी सी भी अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया या फिर पहली बार अगर चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़, जय हिंद।